ईरान ने अपने ऑपरेशन प्रॉमिस थ्री में खैबर शेकन टू मिसाइल को लॉन्च कर दिया है। बताया जा रहा है कि ईरान इस बार इजराइल को कोई मौका नहीं देगा। खामेनेई के ऑर्डर के बाद एक हज़ार मिसाइलों को एक्टिव मोड पर रखा गया है। साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खुशहाल होंगे। आज हम इस वीडियो में जानते हैं हिजबुल्लाह और हमास के हमले में इजराइल की फजीहत और ईरान की धमकी और खामेनेई के ऑर्डर के बाद नेतन्याहू के किस तरह से तोते उड़ गए। तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं एस डी ट्वेंटी फोर, मैं युसरा परवीन। पिछले 24 घंटों में फिलिस्तीनी अल-कस्साम ब्रिगेड के फ्रीडम फाइटर्स ने आईडीएफ के तोते उड़ा दिए, टीएलडीआर को तबाह कर दिया, दो एपीसी के परखच्चे उड़ा दिए, तीन मरकावा टैंक्स को भंगार बना डाला और चार डी नाइन बुलडोजर के टुकड़े बिखेर दिए और एक हमर का बुग्गा बना दिया। अल रजान जंक्शन के पास दो मरकावा टैंक्स को उड़ाने के बाद अल सकाफी के पास बैरल बम को तबाह कर दिया और उत्तरी गजा के बेत लहिया इलाके में तीसरे मरकावा टैंक की धज्जियां उड़ा डाली। इस ऑपरेशन के बाद उत्तरी गजा में जबालिया कैंप के अल ट्रांस स्ट्रीट पर टेंडेम मिसाइलों से दो डी नाइन बुलडोजर और यासीन मिसाइल से तीसरे जायोनी डी नाइन बुलडोजर के टुकड़े बिखेर दिए। इस ऑपरेशन से लौटने के बाद शवाद से एक जायोनी एपीसी को जला दिया, चौथे मरकवा टैंक को निशाना तबाह कर दिया। इन हमलों की खबर मिलते ही मौका वारदात पर जब जायोनी रख रखाव दल पहुंचा तो उन्हें उत्तरी गजा में बेत लहिया परियोजना में एक एंटी पर्सनल आईईडी से निशाना बनाया गया। इन सभी ऑपरेशंस में कुल नौ जायोनी सैनिक मारे गए और बारह घायल हैं। दूसरी तरफ हिजबुल्लाह इजराइल में नेतन्याहू के हलक तक घुसकर हमले कर रहा है। दो दिनों से डीआईएफ के सैनिक लेबनान में हार कर अपना काला मुंह लेकर फिलिस्तीनियों की हड़पी हुई जमीनों पर लौट गए, लेकिन नेतन्याहू के हवाई हमले जारी है। लेबनान में आज कुल सात लोग शहीद हो गए हैं और दर्जनों घायल है। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। साथियों, आज की तारीख में आपका एक रुपया एक हजार के बराबर है। S D twenty four news को पंद्रह अक्टूबर से अठारह नवंबर तक मिला हुआ फाइनेंशियल सपोर्ट और यूट्यूब के सभी सोर्सेज से जमा इमदाद गजा इमरजेंसी रिलीफ के लिए यूएनआरडब्ल्यूए में जमा की जाएगी। सैयद अहफाज अली, वसीम अहमद, आज़ाद रोड लाइन्स, वारिस खान, गुलाम अली और मोहतरमा नुसरत आरा, सायदा बाजी, रहमतुन्निसा, रिजवान अहमद साहब समेत उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया।
कल ईरान के सुप्रीम लीडर खामेनेई की इजराइल को धमकी और आईआरजीसी को हमले की तैयारी करने के आर्डर दिए जाने के बाद से नेतन्याहू की नींद हराम हो चुकी है। नेतू के पसीने छूट रहे हैं। अमेरिका खुफिया एजेंसी के हवाले से जारी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ईरान एक साथ चार हज़ार मिसाइलों से इजराइल को तबाह करने का मंसूबा टायर कर चुका है। ईरान की तरफ से पाँच नवंबर से पहले कभी भी हमला होने की संभावना जताई जा रही है। उधर इजराइल ने एक बार फिर से ईरान को खुली धमकी दी है। इजराइल ने कहा कि अगर ईरान दोबारा हमला करने की कोशिश करेगा तो उसे अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना होगा। इजरायली सेना प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल हेर्जी हलेवी ने कहा, अगर ईरान ने इजराइल पर एक और मिसाइल हमला करने की गलती की तो इजरायली सेना ईरान पर ऐसी जवाबी कार्रवाई करेगी जो ईरान ने कभी सोचा भी नहीं होगा। इजराइल ने 25 अक्टूबर की रात को ईरान पर 100 फाइटर एयरक्राफ्ट से हवाई हमले किए थे, लेकिन सारे फेल हो चुके थे। इजराइल इस हमले को ऑपरेशन डेज ऑफ रिपेंटेंस नाम दिया था, लेकिन जितना बड़ा नाम उतना बड़ा फेलियर साबित हुआ इजराइल का यह ऑपरेशन। इसके बाद ईरान के सुप्रीम लीडर खामेनेई ने एक खुफिया बैठक की और इस वक्त ईरानी सेना के टॉप कमांडर, राष्ट्रपति और रक्षा मंत्री तेहरान में डेरा डाले हुए हैं। यह भी माना जा रहा है कि हमला किसी भी वक्त हो सकता है। वहीं इजराइल की धमकी से ईरान समर्थक देशों में भी हलचल अब बढ़ गई है। डर इस बात का भी है कि कहीं इस युद्ध की आग दूसरे देशों तक ना पहुंच जाए। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने रियाद शहर में नब्बे मुल्कों की इंटरनेशनल अलायंस की मेजबानी की, जिसका मकसद फिलिस्तीन में अमन कायम करना और इजराइल पर दबाव बनाना था। इस बैठक में सऊदी विदेश मंत्री प्रिंस फैसल बिन फरहान ने कहा, पिछले महीने यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के दौरान दो राज्य समाधान नीति को लागू करने के लिए इंटरनेशनल अलायंस बनाने का फैसला हुआ। यह गठबंधन के जरिए मिडिल ईस्ट, यूरोप और दुनिया के अलग हिस्सों के देशों को एक साथ एक मंच पर लाया गया ताकि इजराइल पर दबाव बनाकर गजा में सीजफायर कराया जाए। सऊदी विदेश मंत्री प्रिंस फैसल बिन फरहान ने गाज में मानवीय स्थिति को विनाशकारी बताया और उत्तरी गाज की पूर्ण नाकाबंदी की निंदा की। उन्होंने कहा, फिलिस्तीनी लोगों को उनकी जमीन से बेदखल करने के मकसद से वहां नरसंहार को अंजाम दिया जा रहा है, जिसे उनका देश यानी सऊदी अरब अस्वीकार करता है। रियाद की बैठक में शामिल होने आए राजनयिकों ने कहा कि इस बैठक में फिलिस्तीनी शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी का मानवीय पहुंच और दो राज्य समाधान को आगे बढ़ाने के उपायों पर ध्यान केंद्रित करने की उम्मीद है। ईरान के इजराइल पर हमले फिलिस्तीन में नरसंहार रोक नहीं पाए, उल्टा लेबनान के दो हज़ार से ज्यादा लोग शहीद हो गए और एक लाख के करीब बेघर हो गए, और न ही हिजबुल्लाह के हमलों ने अमन कायम करने में कामयाबी हासिल की।
अब देखना यह है कि सऊदी अरब में हुई मीटिंग का कितना असर हो सकता है। हम तो यही चाहते हैं कि किसी भी तरह से फ़िलिस्तीन में अमन कायम हो और फ़िलिस्तीनियों को उनकी हड़पी हुई ज़मीन वापस मिल जाए। अगर आपको लगता है कि SD24 news को फाइनेंशियल सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि हमारा चैनल मोनेटाइज नहीं है, तो स्क्रीन पर दिखाई दे रहे बार कोड को स्कैन कीजिए और एक मैसेज भी ज़रूर लिखें। दुआ करें कि फ़िलिस्तीन में अमन कायम हो जाए और नरसंहार रुक जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में ख़ास खबरों के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।